हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल एडुटेरा पर। आज हम लोग CLASS 10TH MATHEMATICS में CASE STUDY QUESTIONS जो कि CBSE ने नया ऐड किया है उसको करने वाले हैं। इस प्रकार के कुल हमारे पेपर में चार क्वेश्चन होंगे, जिसके अंदर आपको पाँच ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन दिए जाएँगे, जिसमें से आपको चार क्वेश्चन का सिलेक्शन करना है, यानी चार क्वेश्चन के आंसर आपको टिक करने हैं। क्वेश्चन बहुत आसान होते हैं और इसमें मैं आपको बता दूँ कि जो स्टोरी यानी जो केस दिया होगा आपको उस पर बहुत ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत नहीं है। पहले जो पंद्रह मिनट मिलते हैं क्वेश्चन पेपर को पढ़ने में, एक बार आप उसको पढ़ लीजिए, उसके बाद सीधे क्वेश्चन को पढ़ना है जब आप क्वेश्चन सॉल्व करने जाएँ। ये नहीं कि आप उस पूरे CASE STUDY को पढ़कर अपना टाइम ख़राब करें। पढ़ेंगे हम तभी जब हमें क्वेश्चन में उसकी ज़रूरत लगेगी, अदरवाइज़ हम लोग सीधा क्वेश्चन करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं EDUTERRA मिशन ऑफ सक्सेस। तो ये देखिए क्वेश्चन आ चुका है हमारे सामने। अब मैं यहाँ पर तो पढ़ रहा हूँ, बट आपको इसको जब क्वेश्चन सॉल्व करने लगेंगे तो स्टोरी पढ़ने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, तो आप भी पढ़ सकते हैं। The diagrams shows the plans for a sun room. It will be built on to the wall of a home, wall of a house. The four walls of the sun room are square clear glass panels. The roof is made using number one, four clear glass panels, trapezium in space, all the same size, यानी जो भी यूज़ किए गए हैं वो ट्रेपेजियम है और सेम साइज के हैं। One tinted glass panel, half a regular octagon in shape, जो बीच में एक शेडेड पोर्शन दिया गया है। तो देखिए स्टोरी में बहुत ज़्यादा कुछ खास नहीं है, तो इसलिए इसको पढ़ने की भी बहुत ज़रूरत नहीं थी, लेकिन एक बार जब आपको रीडिंग टाइम मिलता है उसमें पढ़ लेना चाहिए। तो आइए शुरू करते हैं अपना पहला question. Find the mid point of the segment joining the points J and I. तो स्टूडेंट्स आपको मालूम ही है कि मिड पॉइंट का मतलब क्या होता है। देखिए मिड पॉइंट का मतलब होता है बीच वाला, यानी कोई भी दो नंबर हैं मान लीजिए, तो आपसे कहा जाए बीच का पॉइंट पता करिए, तो क्या करेंगे भाई, दोनों को ऐड करेंगे और दो से डिवाइड कर लेंगे। तो आपको यहाँ भी वही करना है।
तो ये देखिए मिड पॉइंट आ चुका है। मिड पॉइंट का एक फॉर्मूला भी आपको बताया जा चुका होगा, और अगर नहीं याद है तो देखिए मैं यहाँ लिख देता हूँ x one plus x two divided by two comma y one plus y two divided by two. यानी जो कोऑर्डिनेट्स होते हैं मिड पॉइंट के वो x one plus x two upon two comma y one plus y two upon two, यानी दोनों को ऐड करके दो से डिवाइड कर देंगे और हमारा मिड पॉइंट आ जाएगा। तो देखिए जे के कोऑर्डिनेट आपको सिक्स कॉमा सेवनटीन गिवन है और आई के कोऑर्डिनेट आपको नहीं गिवन है, तो आप निकाल भी सकते हैं, हालांकि गिवन है नाइन कॉमा सिक्सटीन। तो मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा और बता देता हूँ, जो पहला पॉइंट गिवन होता है, पहला कोऑर्डिनेट होता है वो एक्स वन वाई वन होता है, और जो दूसरा होता है वो एक्स टू वाई टू होता है। Six plus nine by two comma seventeen plus sixteen by two, इसको आप सॉल्व कर लीजिए। Nine plus six fifteen by two comma thirty three by two. तो देखिए इसमें आपको कोई ना कोई ऑप्शन ज़रूर मिल जाएगा। तो आया ना मज़ा, कितना सिंपल है। ये तो मैंने आपको फॉर्मूले से बताया, लेकिन अगर आप केवल मिड पॉइंट का कॉन्सेप्ट लगाते कि भाई दोनों को ऐड करके दो से डिवाइड कर देना है। और स्टूडेंट्स आपको एक ट्रिक भी बताऊं, अगर आपका एक कोऑर्डिनेट मैच हो जाता है तो दूसरा सॉल्व करने की ज़रूरत यहाँ पर नहीं दिखाई दे रही है, क्योंकि आपको देखिए थर्ड में फिफ्टीन बाई टू है और किसी ऑप्शन में फिफ्टीन बाई टू नहीं था। ओके, तो आइए चलते हैं अपने सेकंड पार्ट यानी सेकंड क्वेश्चन पर। The distance of the point P from Y axis is. तो थोड़ा सा मैं कॉन्सेप्ट आपको यहाँ क्लियर कर रहा हूँ, लेकिन जब आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा तो कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है कि भाई वाई एक्सिस से पी पॉइंट की आपको डिस्टेंस पता करनी है। तो ध्यान से देखिए, कुछ नहीं करना है, वाई एक्सिस से और पी के बीच में कितने छोटे वाले स्क्वायर हैं उनको काउंट कर लीजिए, आपको डिस्टेंस पता चल जाएगी। ये देखिए, ये हो गया एक्स एक्सिस और ये हो गई वाई एक्सिस। आपको साफ-साफ पॉइंट पी दिखाई दे रहा है। तो ये मैं आपको थोड़ा सा एक्सिस को डार्क कर दे रहा हूँ जिससे कि आपको आसानी हो जाए काउंटिंग करने में। देखिए यहाँ पर एक्स और वाई अलग से बना के दिखा दिया गया है और ये है पॉइंट पी।
तो आंसर हो गया हमारा फोर, ऑप्शन नंबर वन। देखिए कितना आसान है, इसके लिए आपको CASE STUDY जो लिखा हुआ था उसे पढ़ने की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ रही है, कहीं कोई यूज़ नहीं है। तो हम अपना समय बचा सकते हैं, बाद में उसको छोड़ देंगे, जब हमें ज़रूरत लगेगी तब हम उस पर जाएँगे, अदरवाइज सीधे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो आइए चलते हैं अपने पार्ट सी पर। सो सी पार्ट आ चुका है हमारे पास। यहाँ पर देखिए, the distance between the point A and S is. So again see where is A and where is S. यहाँ पर मैं आपको दो तरीके बताऊंगा जिससे कि आप बहुत आसानी से इसको सॉल्व कर पाएंगे। तो देखिए ये हो गया point A and point S. अब हमें करना क्या है, डिस्टेंस ही तो पूछा है। तो भाई हम लोग इसके बीच में कितनी डिस्टेंस है उसको काउंट कर लेंगे, कितने छोटे स्मॉल बॉक्सेस हैं, स्क्वायर बॉक्सेस हैं, उसको काउंट कर लेंगे और आपका आंसर आ जाएगा ए टू एस। तो चलिए काउंट कर लेते हैं। सो टोटल है हमारे पास सिक्सटीन। ध्यान से देखिए, आप चाहें तो खुद से काउंट कर सकते हैं। तो कितनी डिस्टेंस हो गई, सिक्सटीन। ओके, अब इसका सेकंड वे यानी दूसरा तरीका क्या है जो आपको फॉर्मूले से बताया जा सकता है, यानी आपने पढ़ा होगा डिस्टेंस फॉर्मूला। अगर आप चाहें तो डिस्टेंस फॉर्मूला भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन वो थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, यानी टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा, और हमें मेथड से कोई मतलब नहीं है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस में। सो स्टूडेंट्स हमेशा याद रखिए, हमें अपना समय बचाना है और सही ऑप्शन को टिक कर लेना है। तो देखिए ए के कोऑर्डिनेट हो गए one comma eight and S के कोऑर्डिनेट हो जाएंगे, आप इसमें काउंट कर सकते हैं, सेवनटीन कॉमा एट। तो देखिए सिक्सटीन आ चुका है डिस्टेंस फॉर्मूले से, लेकिन इसकी यहाँ कोई ज़रूरत नहीं थी, simple common sense, option number three is correct. तो अब हम देखते हैं अपने अगले पार्ट डी को। कुल आपको यहाँ पे पांच पार्ट होंगे, पांच में से कोई भी चार जो आपको बेस्ट लगे उसे एग्जाम में करना है। ये थोड़ा सा कॉन्सेप्ट बेस्ड है, यानी आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए तभी हम इसे कर पाएंगे। Find the coordinates of the point which divides the line segment joining the points A and B in the ratio one ratio three internally. तो इसका आपको फॉर्मूला बताया गया होगा। ये हमारे पॉइंट हो गए ए एंड बी, और ए के कोऑर्डिनेट्स मिल जाएंगे वन कॉमा एट, बी के कोऑर्डिनेट्स मिल जाएंगे आपको five comma ten. The ratio M one ratio M two is given one ratio three. So students आपको पता होगा कि इंटरनली जब इंटरसेक्ट हो रहा है वन रेशियो थ्री में तो उसका फॉर्मूला। तो देखिए मैं आपको एक थोड़ी सी ट्रिक भी बता रहा हूँ कि फॉर्मूले को कैसे याद रखते हैं, बस क्रॉस मल्टीप्लाई में। ये हो गया वन कॉमा एट और इधर हो गया आपका फाइव कॉमा टेन, यानी एम वन हमेशा टू यानी एक्स टू वाई टू के साथ मल्टीप्लाई होता है और जो एम टू होता है वो आपका एक्स वन एम वन के साथ मल्टीप्लाई होता है। तो देखिए x equal to M one X two plus M two X one divided by M one plus M two. बहुत आसान है और कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में हमारे पास केवल दो या तीन फॉर्मूले हैं जिस पर एग्जाम में क्वेश्चन आना ही आना है। वैल्यू सब्सटीट्यूट किया, एम वन है आपका one, so X two one into five, five हो गया, plus three into one three divided by four, ये हो गया आपका टू। तो आप चाहें तो चेक कर सकते हैं कि कौन से ऑप्शन में आपको टू मिल रहा है। तो देखिए option number two and option number four दोनों में मिल रहा है, इसलिए सेकंड पार्ट भी आपको चेक करना पड़ेगा। Second, y equals to M one Y two plus M two Y one. I told already M one will go all always with Y two. तो एम वन देखिए एक्स में भी एक्स टू हो रहा था, सो वाई में वाई टू। एम टू एक्स के साथ एक्स वन में जा रहा था, तो यहाँ भी एम टू वाई वन में जाएगा, यानी ten plus twenty four divided by four, it will come eight point five. और ये आ गया हमारा फोर एट जा thirty two then point five. So option number four is correct. अब यहाँ पर ध्यान देना है कि इन दो में से कौन सा सही था, जल्दबाजी में कहीं आप सेकंड ऑप्शन को टिक ना कर लें। देखिए ये दो मैंने रेक्टेंगल ड्रॉ कर दिए जो याद रखना है आपको, और ये दो एरो बता रही हैं कि एम वन हमेशा टू के साथ जाएगा, two means X two Y two and M two one यानी एक्स वन वाई वन। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये समझ आ गया होगा कैसे हम इसका एप्लीकेशन करते हैं। तो आइए चलते हैं अपने अगले और अंतिम पार्ट की तरफ, पार्ट ई। तो मैं एक बार फिर से आपको बता दूं, पाँच में से कोई भी चार आपको आंसर देना है। अगर आपके चार क्वेश्चन चार पार्ट हो जाते हैं तो एक पार्ट छोड़ देना है, ये नहीं कि हमने पांचों कर दिए। तो आइए देखते हैं। If a point x comma y is equidistant from the from the Q and S then. अब यहाँ पे बता रहा है एक कोई पॉइंट है जो Q और S से इक्विडिस्टेंट है। तो इक्विडिस्टेंट का मतलब होता है बराबर डिस्टेंस पर है। तो इसके लिए भी मैंने आपको एक ट्रिक बताने की कोशिश की है। जब कोई भी पॉइंट बराबर डिस्टेंस पर होगा तो हमें क्या करना है भाई, वो बराबर डिस्टेंस पर है, इसका मतलब उसका रेशियो कितना हो जाएगा, वन कॉमा वन हो जाएगा, यानी एक टाइप से मिड पॉइंट हो जाएगा। इसका और भी तरीका सोचने का हो सकता है। देखिए x इक्वल टू वही मिड पॉइंट है, तो मैंने आपको पहले पार्ट में बताया था, दोनों को ऐड करिए और टू से डिवाइड कर दीजिए, सो थर्टीन आ गया। इसी तरीके से सेकंड कर लेंगे, एट प्लस एट यानी ये आ गया हमारा y इक्वल्स टू एट, यानी x equal to one into seventeen plus one into nine upon two, यानी twenty six by two equals to thirteen. Second आप y को सॉल्व करेंगे, एट आ गया। सो ऑप्शन देखिए x minus thirteen equals to zero is correct. So मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। इस तरीके के हम आगे आने वाले दिनों में और भी बहुत सारे क्वेश्चन करने वाले हैं। So like, share and subscribe my YouTube channel Edu Terra. मिलते हैं अपने इसी प्रकार के किसी अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।